भैया जब गुलाब जामुन का पराठा बन सकता है, फेंटा दूध में मिलाकर शेक बनाया जा सकता है, सैंडविच में चोकोबार भर सकते हैं, और तो और केसरिया गाने में लव स्टोरिया डल सकता है, जो कि खाने और सुनने में कितना ही खराब लग रहा हो, पर चल तो रहा ही है। तो भैया हमारे माय लॉर्ड भी इनको, इन्हीं को राहत दे सकते हैं, फिर चाहे अंदर से कितना ही जिया जले जा जले नैनो तले हो रहा हो। मैंने पूरी कोर्ट की सुनवाई ध्यान से पढ़ी, उसमें जिया जले जा जले तो मुझे समझ में आ रहा था, पर साला कोड़िया मक्कड़ तुम बक दो, झोपड़ी बैठे ऊ छुप गो, मंकी लेके तुम देखो, मुझे समझ में नहीं आया। हाँ, पर उसे पढ़ के मजा बहुत आ रहा था और वो मजा आज मैं सबको देना चाहता हूं, तो आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए aaj ki taza khabar. तो जी कोर्ट में दोबारा से पिटीशन डाली गई कि इन पर लगी जितनी भी एफआईआर हैं उन्हें एक साथ क्लब कर दिया जाए। ये सब स्थानों पर जा जाकर केस नहीं लड़ पाएंगी क्योंकि ये गुस्ताखे नबी हैं। ये एग्जैक्टली वही पिटीशन थी जो अब से कुछ दिन पहले Supreme court में डाली गई थी। काम तभी हो जाता, पर जज साहब उस दिन कुछ अलग मूड में थे। उन्होंने पूरे देश में जो कुछ भी हो रहा है उसकी पूरी जिम्मेदारी इन्हें दे दी। यहां तक कि कन्हैया लाल के साथ उदयपुर में जो भी हुआ उसका भी पूरा श्रेय इन्हें ही दे दिया। वो साला वीडियो बनाकर ये भाई साहब क्लेम कर रहे हैं कि मैंने किया, मैंने किया, मैंने किया, फिर भी जज साहब ने उसका पूरा श्रेय छीन कर इन मैडम को दे दिया। मैं तो शुक्र मनाता हूं राणा अयूब ने वॉशिंगटन पोस्ट में आर्टिकल नहीं लिख दिया कि इस्लामोफोबिया, Supreme court ने एक मुसलमान के काम को रिकॉग्नाइज ना करके उसका पूरा श्रेय इस हिंदू को दे दिया, modi राज में सैफरॉन जज। तो जी कोर्ट में दोबारा अर्जी लगाई गई और दूसरी बार भी उन्हीं सेम जजेस के पास केस चला गया। इस बार जजों ने बकैती नहीं की और पूछा बताओ। वकील साहब ने कहा कि इन्हें खतरा है, रक्षा करो। जज ने पूछा किससे खतरा है? वकील साहब ने कहा किससे, किसे खतरा होता है? जज ने पूछा अबे ये पूछ रहा हूं कौन है वो जिससे खतरा है, आया किसका बच्चा? तो वकील साहब ने कहा बिहार में एक बंदा पकड़ा गया और वो पाकिस्तान से आया था, उसके पास इनका नंबर फोटो सब था। अब वो जो पाकिस्तान से आया था वो इनका फैन तो होगा नहीं कि चलो मैडम का ऑटोग्राफ ले आऊं। फिर अजमेर दरगाह का चिश्ती, उसने भी बकैती पे ली, साले से बोला नहीं जा रहा था, <laughs> अजीब सा टेढ़ा मेढ़ा सा बोल रहा था, पर फिर भी पेली।
जो शर्मा की गर्दन लाएगा, who will ever like, मैं अपना तो ये घर दे दूंगा, पूरा रास्ते पे निकल जाऊंगा।
यहां तक कि निजामुद्दीन के दीवान ने कहा कि यदि ये लड़की किसी इस्लामिक देश में होती तो अब तक ना होती। निजामुद्दीन दरगाह के दीवान से जब पूछा जाता है कन्हैया लाल उदयपुर वाले के बारे में तो उनकी हंसी छूट जाती है और हंसते हंसते कहते हैं वो तो गलत हो गया उसके साथ।
अगर मंदिर जाके माफी मांग लेगी तो बड़ा असर पड़ेगा उसका, लोग सब खुश हो जाएंगे, उस्मान भी खुश हो जाएंगे।
और ये कन्हैया लाल जैसी घटनाओं का आप लोग मानते हैं कि नहीं होना, आप लोग मानते हैं कि नहीं होना, मानते हैं कि नहीं होना चाहिए, वो गलत है।
वो, वो भी गलत है।
उसके अलावा भी कई और स्थानों से इस प्रकार की मीठी मीठी बातें हुई हैं। बातें तो खैर यहां तक की गई कि कोई इन मैडम की वीडियो मात्र देख भी ले तो उस तक को नहीं छोड़ा जाता। आज ही बिहार में ये केस आया।
वीडियो देख रहा था, वहीं पर जो है दो चार जो है लड़के आए और कहा कि भाई क्या देख रहा है, क्या देख रहा है। तो कहा कि मैं ये, ये देख रहा हूँ, कपिल शर्मा का वो देख रहा हूँ, वीडियो देख रहा हूँ मैं। तो वो सब जो है गाली गलौज करने लगा। गाली गलौज करने के बाद हाथापाई हो गया और वो तीन चार पांच आदमी था वो, और बाकी जो है उसने जो है चो-, पी-, पीछे से चाकू मार दिया।
उदयपुर, अमरावती, बिहार, गुजरात, छत्तीसगढ़, मुंबई, हरियाणा, नागपुर, भिलवाड़ा और यहाँ तक कि डच एमपी तक को मात्र इनको सपोर्ट करने के कारण प्यारी प्यारी बातें सुनाई गई और कहा गया कि आप सभी गुस्ताखे नबी हो, आपको वही सजा दी जाएगी। कई स्थानों पर तो दे भी दी गई। इसके बाद भी जज साहब आपने इनकी सभी एफआईआर को क्लब नहीं किया, अब इन्हें सभी स्थानों पर जाना पड़ेगा, बताइए कौन बचाएगा इन्हें। जज साहब थोड़े से संकोच में आ गए और कहा, हमने ऐसा कब कहा कि तुम्हें हर स्थान पर जाना पड़ेगा? हो सकता है हम अपनी बात को ढंग से कन्वे ना कर पाए हों। हाँ, ये भी हो सकता है कि तुम, मतलब तुम हमारी बात को ढंग से ना समझे हो। अपनी नीचे नहीं होने देते जज साहब। <laughs> जज साहब ने पूछा, कहाँ कंटिन्यू करना चाहते हो केस को, फिर ये बताओ, दिल्ली हाई कोर्ट में करोगे? वकील साहब ने कहा कि पहली एफआईआर दिल्ली में ही हुई थी, तो लॉ तो यही कहता है कि दिल्ली में ही कंटिन्यू करो और बाकी सब जो भी एफआईआर हैं उन्हें रद्द करो, जो नई हैं या पुरानी हैं उन्हें सभी को रद्द किया जाए। जज साहब कहते हैं कि ठीक बात है, जैसा आप कहो वैसा कर देते हैं। अगली पिछली सब एफआईआर्स को रद्द किया गया और, और कहा गया कि दिल्ली के हाई कोर्ट में अब केस चलेगा।
इस प्रकरण से हिंदू समुदाय की थोड़ी सी आंखें खुली हैं और उन्होंने चीज़ों को समझना प्रारंभ भी किया है। जो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ वो दो हज़ार सैंतालीस में दोबारा रिपीट ना हो, इसलिए सजग रहने की आवश्यकता है, क्योंकि पीएफआई का विजन डॉक्यूमेंट दो हज़ार सैंतालीस रेडी है, वो तैयार हैं और अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट भी कर रहे हैं। आप अभी भी दरगाहों पर जाकर उन्हें ही चंदा देकर आ रहे हो। हाँ, थोड़ी सजगता आई है। दिल्ली की निजामुद्दीन दरगाह पर साठ प्रतिशत तक हिंदुओं ने वहां जाना छोड़ दिया है, ऐसा वहां का दीवान कहता है। वहां का दीवान आगे कहता है कि पहले यहां पर हर समय हिंदू आकर दान पुण्य का काम करते रहते थे, भंडारा लगाते रहते थे, पर अब बहुत कम हो गया है, लगभग साठ प्रतिशत तक तो कम हो ही गया है। दूसरी ओर अजमेर में पिचासी से नब्बे प्रतिशत तक हिंदुओं ने जाना छोड़ दिया है। और समाचार मुंबई के हाजी अली से भी ऐसे ही हैं कि पच्चीस से तीस प्रतिशत हिंदू अब हाजी अली नहीं जा रहे हैं, और ऐसा ही हाल माहिम की दरगाह का भी है। निजामुद्दीन के दीवान ने साफ कहा कि इस्लाम में इस गलती की माफी नहीं है, और ऐसा देखा भी गया है। कमलेश तिवारी के साथ ऐसा हुआ, सलमान तासीर के साथ ऐसा हुआ। सलमान तासीर पाकिस्तान के एक पॉलिटिशियन थे, उसने एक क्रिश्चियन लड़की जिस पर गुस्ताखे नबी के आरोप थे उसको सपोर्ट कर दिया। सपोर्ट कर दिया तो उसी के गार्ड ने उसे सपोर्ट करने के लिए सुप्रदे खाक कर दिया। सैमुअल पैटी एक टीचर था फ्रांस का, आपको पता ही होगा उसके साथ क्या हुआ। फिर चाहे महा फिर चाहे महाशय राजपाल हों, जिनके साथ उन्नीस सौ चौबीस से लेके उन्नीस सौ सत्ताईस तक यही सब हो रहा था और उन्नीस सौ सत्ताईस में वो हो गया जो वो करना चाहते थे। फिर चाहे पाकिस्तान की एक टीचर सफूरा बीबी हो या देबोरा सैमुअल, किशन भरवाड़ हो या हर्षा, देश कोई भी हो अंजाम एक ही होता है। आशा करता हूं आप स्वस्थ और सुरक्षित रहेंगे। यही कामना करते हुए वीडियो को विराम देता हूं और, अ, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, Patreon और यूपीआई के थ्रू सपोर्ट करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।